आपके बास कितना भी पैसा हो, फिर भी उस पैसों से सचा प्यार नहीं पास सकते हैं मुसिवक्त के बाद कोन क्या है यह हमें पता चाब जाता है इसी दिंग पर वेस्ट आज मैं आपको अवेग कि 2007 की एक हॉलिवड थ्रिलर मिस्ट्री मुवी एक्स्पेंट करने वाला हूँ स्टार्टिंग के बाद यह मुवी जो टन ले दिया इससे बहुत ही इंट्रेस्टिंग बनाता है तो अंतर इस वीडियो को जरूर देखिएगा अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरूर करतीजे अपीना किसी दिरीखे एक्स्पेंशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होते हैं हमें बताया जाता है हर साल ऑपरेशन के बगज 21 मिलियन लोगों को अनसीशा दिया जाता है इन में से सिर्फ 30,000 लोगों को ये सूट नहीं होता ऑपरेशन के बगज को सो नहीं पाते और ये बहुत ही डर्दनाग होता है इनके हाथ पर पर पैरलाइस्ट होते हैं ये पेन में एसुस करते है पर कुछ भी कर नहीं पाते है। इसके बाद हमें डॉक्टर जैक दिखा जाता है। जैक हमें बता रहा था कि जब आपकी डेद आनी हो वो आ ही जाती है। आप उसके लिए कुछ कर भी नहीं पाते है। मैंने बहुत सारे लोगों को ऑपरेशन में लास्ट किया है पर आज पहली बार मेरे फ्रेंड को मैंने खो दिया। उसके फ्रेंड का नाम है क्ले है। वो गहता है क्ले जब आज सुबा उठा तो किसके बारे में सोच रहा होगा। उसे लगता है को Sam के बारे में सोच रहा होगा Sam एक Clay की girlfriend थी अब हमें flashback दिखाय जाता है Clay अपनी girlfriend Sam के साथ रह रहा था ये दोनों एक दुसरे से बहुत प्यार करते है ये दोनों अपनी relationship को ले कर बहुत ही serious है और Clay को अब सब कुछ चीज़ अपनी मदर को बतानी है अक्चुल में से हमें Clay की मदर के लिए काम करती है तो इस वाजे से वो बहुत ही जादा nervous था उसकी मदर को उनकी relationship गलत लग सकती है वो आज उसे बताने के लिए बहुत ही डर रहा था Sam ने Clay को काम पर छोड़ दिया वो कहती है तुम्हें एक happy life deserve करती हो Clay उसे कहता है आज मैं मदर को बता ही दूँगा आज Clay की बहुत important meeting थी वो इसके लिए ज़रा डर रहा था वो अपने doctor friend Jack से बात करता है यह वही doctor है जो हमें इस story बता रहा था वो कहा रहा था कि मैं कभी भी अपने father की तरह successful नहीं हो पाऊंगा Jack ने उसे कहा तुम्हें इतना नहीं सोचना चाहिए इसके बाद Clay Jack के साथ hospital में आया Jack कहाता है operation में बहुत सारे error हो सकते है generally लोग doctor को यह blame करना पसंद करते है Clay का एक operation होने वाला था तो इसके प्रोसेजर Jack उसे बता रहा था actual में Clay का heart बहुत ही weak है तो उसे heart transplant की ज़रूत पढ़ने वाली है वो अभी waiting list में है जब उसे heart मिल जाएगा तब तुरंद उसके surgery हो जाएगी Clay अपने friend पर बहुत trust करता है तो उससे heart transplant करवाने वाला था Jack ने Clay को समझाया तुमारा operation बहुत ही dangerous है अगर तुमें अपनी life में कुछ करना होगा तो अभी कर डालो जिससे तुम प्यार करते हो उसे बता दो कि तुम उसे बहुत प्यार करते हो शायद इसके बाद तुमें कोई भी मोका ना मिले जैक से मिलने के बाद Clay अपनी मदर से मिला उसका नाम है लीलित आज लीलित के साथ एक बहुत ही बड़े sergeant थै उनका नाम था डॉक्टर जॉनाथन जॉनाथन ने बड़े-बड़े TV actors का भी transplant किया था लीलित चाहती थी कि Clay का operation एक base doctor से ही हो पर Clay अपने friend पर बहुत trust करता है राद में Clay ने अपने office के party पर जापनी इस company से बात की वो उनसे गयता है मेरा hard week है पर मेरा दिमाग तेज है मैं आपको कोई भी नुकसान होने नहीं दूँगा उसका confidence बात करने का तरीका ये सब देखकर है company अब उसके साथ deal करने के लिए ready थी उसकी mother उसवर बहुत ही proud है Clay ने notice किया था कि शायद Lily Jonathan को पसंद कर दिया तो उसके बारे में उसे वो बात करता है Lily ने का तुम्हारे father के जाने के बात मुझे किसी में भी interest नहीं है जब father की date हुई थी तो Clay बहुत ही छोटा था तो Lily ने पूछा कि अपने father के बारे में तुम कुछ जानते हो Clay कहता कि मुझे उनकी date ही आथ है उनकी smile ही आथ है उसे अपने father के बारे में बात करना अच्छा नहीं लगता उसे रगता है कि उसके father business में बहुत इपेस थै और कभी भी उनकी जगा नहीं ले सकता यही बार हम देखते है Sam Lily को उसके appointments के बारे में बताने के लिए आई हुई थी Clay ने अब तक अपनी मदर को कुछ भी नहीं बताया पर Clay मान नहीं रहा था Lily कहती है तुम उसे चुन सकतो या मुझे Clay कहता है कि ऐसा ultimatum देना गलत है और वो Sam के साथ यहाँ से चला गया Sam को इस जगड़े की वज़े से बुरा लगता है Clay ने कहा कि कभी ना कभी तो होना ही था उसने अभी Sam को मैरेश के लिए प्रपोस कर दिया वो आज रात ही उससे शादी करना जाता था वो अपने फ्रेंट जैक को बलाता है वो जल्दी से जाक कर ये शादी कर लेते है आज ये दोनों बहुत खुश थे है ये इंटिमेट होने वाले थे तब ही Clay को मैसेज आ जाता है Clay की सरजरी करे जिस हार्ड का वेट करे थे ये फाइनली उन्हें मिल चुका है ये जल्दी से होस्पिटल में भोश गये जैक सारे डॉक्टर से Clay को मिलवाता है लिलित को भी नोटिफिकेशन आ गया था तो वो भी यहाँ बर भोश गई थी वो फेस से Clay को समझाने की कोशिश करती है ये जोनदने बहुत ये अच्छे डॉक्टर है तुम्हें उनसे ये ओपरेशन करवाना चाहिए पर Clay इस बात के लिए नहीं मानता Clay ऑपरेशन के लिए रेडी हुआ सम कहती है जल्दी से वापस आ जाओ हम अमारी न्यू लाइफ स्टार्ट करेंगे ये दोनों इसके लिए बहुत खुश थे वेटिंग रूम में लिलित अब भी सम से बात नहीं कर रही थी वेटिंग मशीन से कुछ निकालने की कोशिश करती है तो सैम ने कहा कि कभी-कभी आपको ज़रा वेट करना पड़ता है ये मशीन ज़रा फॉल्टी था सब डॉक्टर मिलकर ऑपरेशन के लिए रेडी होने लग गए तब ये वहाँ पर लेरी नाम का डॉक्टर आता है आज रात उपरेशन के लिए कोई और डॉक्टर आने वाला था पर उसके जगा पर लेरी आ गया इससे सब डॉक्टर ज़र गया जैक सब से गयत है सिर्फ खिलाडी चेंज हो गया है प्लान अब भी वही है ये उपरेशन करना कंटिनू करते है जैक ने कले से का कि अब मैं तुम्हें एनिस्टिशा दूँगा तुम सो जाओगे कुछ भी कर निपाओगे इस नीन को तुम एंजॉय करना तुम्हें कुछ भी फिल नहीं होगा एनिस्टिशा देने के बार कले को नीन आने लग गए वो अपने सबने में सैम को देखने लग गया अचानक से ऑपरेशन में जो भी हो रहा था ये सारी चीज़ें उसे फिल होने लग गए जैसे कि हमें मुवी के फर्स में बताया गया था कभी कभी एनिस्टिशा काम नहीं करता लोग पूरी दरीगे से पैरलाइस्ट होते है पर फिर भी सारी चीज़ें महसूस कर पाते है अब कले ओपरेशन की छोड़ी छोड़ी चीज़ें महसूस कर रहा था वो चिला कर जैक को बताने की कुशिश करता है कि अब सब कुछ वो फिल कर रहा है पर कुछ भी कर नहीं बाता उसके आग बन थी और सब को लग रहा था कि वो डीप स्लिप में है ज्रैक फिर उसे कट करना स्टार्ट करता है उसे बहुत ज़ादा पैन महसूस हो रहा था और वो कुछ भी कर नहीं पाया उसने अपने mind को control करने के लिए Sam के बारे में सोचना start कर दिया थोड़ी देर तो relax रहा और बाद में उसे अपने father की date याद आने लग जाती है उसे बहुत सारी random सी memories याद आती है तो उसमें Sam से वो first time कैसे मिला था ये भी उसे याद आता है Sam Clay के लिए curious थे तो उसके room में आ गई थी उसकी सारी चीज़े देख रही थी Clay ने उसे पकड़ लिया था और इसी तरीके से उनकी love story स्टार्ट हुई थी इनकी first date पर Sam Clay को Brooklyn लेकर गई थी Clay बहुत ही ज़ादा अमीर है तो कभी भी उसने Brooklyn को देखा नहीं था इसके parallel में हम देते हैं कि Sam और लिली जब वेट कर रहे थे तो Sam के पास एक doctor आया वो उससे पुछता है कि मैंने यहाँ पहले तुम्हें कभी देखा है Sam ने उसे अपनी ring दिखा है तो वहाँ से और चला जाता है लिलीद नोटिस करती है कि Sam ने दो rings पहनी है उसे पता चला Sam और क्ले ने आज रहती शादी की थी ये बात उसे अच्छी नहीं लगती Sam की परस नीचे इर गे तो उसमें Clay की सब medicines रखी हुई थी वो हमेंशा Clay का खैल रखती थी ये लिलीद ने देखा और वो रेलाइस करती है कि Sam भी Clay से बहुत प्यार करती है उसके लिए केर करती है तो अब वो जरा रिलाक्स थी लिलीद ने का कि Clay को अलग-अलग allergies है पर Sam को इसके बारे में पता था लिलीद सिर्फ Sam के लिए वरीड थी Sam आ कर उसे गले लगा लेती है फिर से हमें Clay का उप्रेशन दिखाया जाता है डॉक्टर लैरी जरा ब्रेक के लिए यहाँ से चला गया तो सारे डॉक्टर्स मिलकर डिस्कस करने लगते है इन में से एक डॉक्टर पटनम ने का कि अब हमारे प्लान का क्या लैरी हमपा नज़र रख रहा है जैक करता है कि लैरी रंग है उसे कुछ भी याद नहीं होगा अब रेक के वग भी हो दारू पी रहा होगा इनका प्लान था कि Clay को इस ओप्रेशन में हो मार डालेंगे और इसे प्लान को गंटिनू करने वाले थे इस सब बाते के लिए सुन रहा था इससे वो बहुत ज़ादा डिस्टर्ब हो गया वो उट कर यहाँ से भागने के कुशिश करता है उसे लगा कि वो उट शुका है पर वो वही बेट बर पड़ा हुआ था उसी के माइड में अलग-अलग जगा पर वो खुम रहा है लैरी जब बाहर आ है तो सैम उसे बात करती है कहती कि ओपरेशन कैसा चल रहा है लैरी ने कहा कि सब कुछ ठीक है पर सैम नोडिस करती है कि लैरी ट्रंग है उसने उससे कहा कि तुम यहाँ पर काम नहीं करते वहाँ अंदर चल क्या रहा है यह देखने के लिए Sam Operation Trader में आके Sam ने Jack से पूछा कि Larry यहाँ पर कैसे है उसके जगा पर तो कोई और आने वाला था पटनमों से कहता है कि Larry को कुछ भी समझ मिने आएगा सब कुछ हमारे plan के according ही होगा इसका मतलब है Sam भी इनके plan में शामिल थी Clay से तो उसके marriage हो गई है तो उसके मर जाने के बाद सारी property उसे ही मिलने वाली है तो उसी ने इससा plan बना हुआ था Jack को realized हुआ था कि Clay के साथ जो वो कर रहा है यह बहुत ही गलत है वो डर रहा था और अब यह operation वो complete नहीं करने वाला था Sam उससे समझा थी कि सब कुछ ठीक हो जाएगा इसे को कुछ बेशक नहीं होगा जो हमने start किया है वो finish करते है Clay सारी चीज़ों को लेकर सोचने लग गया अपने subconscious mind में उससे याद आता है इस जैक के ओफिस में उसने सैम का फोटो देखा था पहले सैम और जैक यह दोनों एक साथी काम करते थे Clay को फजाने के लिए सैम ने अपना नाम चेंज कर लिया सारी आइडेंटिटी चेंज करकर वो लिलित की हाँ पर काम करने लग गए सैम जैक को समझा रही थी कि हमें पूरी लाइफ में अब काम नहीं करना पड़ेगा जल्दी से इस ओपरेशन को हम खतम करते हैं ये सब सुनने के बाद Clay को बहुत बुरा लगा वो unconscious था फिर भी उसकी आखों में आसु आगे जैक क्ली का हार्ट बदल देता है और इस हार्ट को बन करने के लिए इंजेक्शन उसे इंजेक करना था ये जैक को करना सही नहीं लगता वो डर रहा था तो सैम खुद इंजेक्शन हाथ में लेकर क्ली को दे देती है कले के अपने प्यार के हाथो ही डेथ होके सैम को उसके लिए कुछ भी महसूस नहीं होता जब वो वापस लिलित के बास आए तो गहती कि ओपरेशन टेटर में सब कुछ ठीक है लिलित को लग रहा था कि कुछ ना कुछ तो गरवड है अब तक डॉक्टर को आज आना चाहिए था सैम उससे यह दी कि सब कुछ ठीक हो जाएगा कले को कुछ भी नहीं होगा तो उसके बास जीने के लिए बहुत साइर रीजन्स है फिर से हम कले का सबकॉंशनस देखते है और वो बहुत सैड़ था उससे अब कुछ भी समझ में ने आ रहा था कले का सबकॉंशनस घर आता है अपनी डेथ का वेट करता है लैरी जब उने ब्रेक से वापस आया तो जैक इस तरीके से ब्रिटन करता है कले का हार्ट खराब था इसी वज़े से उसके डेथ हो गई इसके बाद जैक जाकर लीलिट को बता देता है कि कले का हार्ट सही नहीं था उसके डेथ हो गई है लीलिट उस वर बहुत गुस्सा हो गई कहती कि सब कुछ तुमारी वज़े से हुआ है डॉक्टर लैरी लीलिट के पास है कहते हैं हमें आपकी पर्विशन चाहिए कले को हमें बाइपास से निकालना है लीलिट पूछती कि इसका क्या मतलब लीलिट ने कहा कि कले अब भी जिन्दा है पर उसके पास हार्ट नहीं है वो सिर्फ मशीन के साहरी जी रहा है वो इस तरीके से हमेशा नहीं जी सकता लीलिट ने कहा कि फिर उसके लिए अलग हार्ट ले करा लैरी कहता है इस तरीके से इजिली हार्ट नहीं मिलता वो उसके लिए कुछ भी नहीं कर सकते लीलिट कहती कि मुझे सोचने के लिए वक्स चाहिए सब लोगों को उसने बाहर निकाल दिया वह इस जगा वर बेटी और उसके पास जो भी गोलिया थी यह सारी गोलिया उसने ले ली उसकी वही पर डेथ हो जाती है अब हम देखते हैं कि Clay की सबकॉंशेस में Lily भी उसके पास आ चुकी है यह दोनों एक दुसरे से बात कर सकते थे Lily ने सुसाइड करने से पहले Jonathan को कॉल कर दिया था तो उसकी सारी टीम यहाँ पर पहुच जाती है Lily अपना हार्ट लेक को दे सके इससे बचे से उसने यह सब किया हुआ था जल्दी से Jonathan हर्ट लांस्पांट के लिए रेडी हो जाता है Jonathan यहाँ पर पहुचने के बाद सब कुछ समच चुगा था कि Jack ने किया क्या है Jack के साथ जो भी डॉक्टर है यह जल्दी से डर कर वहाँ से भागने लग जाता है फिर से हमें Clay का सबकॉंशनस दिखाय जाता है Clay मदर से बुच्छता है कि आप यहाँ कैसे क्या आपको सब कुछ पता था मदर कहती कि पहले तो मुझे कुछ भी पता नहीं था पर सैम ने जब वेंडिंग मशीन से कुछ निकालने में में मेरी हेल्प की तो मुझे बता चला कि वो यहाँ पर काम करती थी मैंने उसकी बैक चेक की तो मुझे उसके मेल्स मिले उससे चीज़ कंफर्म हो गई जब मुझे तुम्हारी डेट के बारे में पता चला तो सारी चीज़े क्लेर हो गई थी वो उससे बचाने के लिए कुछ भी कर सकती थी हम देखते हैं कि सारे डॉक्टर्स भाग रहे थे पर लेरी ने पुलिस को पुला लिया लिलित का हार्ट निकाल कर कले का ट्रांस्प्लांट हो रहा था जैक साम को लेकर अपने ओफिस में आ जाता है कहता है कि हम जल्दी से यहां से भाग चलते है साम ने कहा कि मुझे भागने की जरूरत नहीं है मैं अब भी कले की वाइफ हूँ हमने क्या क्या इसके बारे में किसी को भी पता नहीं है वो जैक को लॉक कर कर जा रही थी तो जैक कहता है जो सिरीश तुमने क्ले को दी थी उस पर तुमारे फिंगरप्रिंट्स है तुम्हें बच नहीं सकती सैम को पच्टा होने लग गया वो जैक के साथ जाना चाहती थी पर जैक अब यहाँ से नहीं जाना चाहता उसे पता है कि उसने बहुत गलत किया और इसकी सजा वो भूधने वाला है सैम को पुलिस पकड़ लेते हैं हम फिर से कले का सबकॉंशिस देखते हैं कले अपनी मदर से गयता है या अब में आगर जिन्दा भी रहा तो मेरे लिए उस वर्ल्ड में कोई भी नहीं है वो अब मरना चाता था ऑपरेशन के वक्त लेका यह एट्टूट अच्छा नहीं है अगर पेशन कोई जिन्दा रहने की चाहत ना हो तो ऑपरेशन फेल हो सकता है पेशन का रिस्पॉंस है बहुत इंपोर्टन होता है मदर ने कले से कहा कि तुम बहुत स्ट्रॉंग हो तुम अकेली सब कुछ कर सकते हो कले ने कहा कि मैंने बहुत कोशिश की पर मेरे फादर की तरह में सक्सिस्फुल नहीं हो पाया मदर कहती कि तुमारे फादर से बिज्शन से में सक्सिस्फुल थे ऐस परसन वो इतने अच्छे नहीं थे जिस दिन उनकी डेथ होई थी इसके बारे में मदर ने कले से कहा उस राद उनका बहुत बड़ा जगड़ा हो रहा था फादर ने मदर को भी मारा था गुसा आओकर वो कले को भी मारने वाले थे तभी मदर ने एक रॉड लेकर उन्हें मार दिया वो उपर के फ्लोर पर थे और वहाँ से नीचे गिर गए थे तो सबको लगा था कि ये सिर्फ एक एक एकसिडन्ट था कले उस वक बहुत ही छोटा था उसने सब कुछ देखा था पर उस बात को भूल चुका है रिलीद कहती है मैं तुमारे फादर के बारे में सिर्फ तुमें पॉजिटिव चीज़े ही बताती थी तुम तुमारे फादर से बहुत बेटर हो तुमें अब अपनी जिन्दगी के लिए लड़ना है कले भी अपनी मदर की विश्मान लेता है और वो भी अब जीना चाता था ओपरेशन सक्सेस्फुल हो गया और अब वो होश में आ जाता है जैक जो हमें स्टोरी बता रहा था तो हमसे कहता है हम सब लोग ने बहुत गलत किया हमें इसकी सजा भुगत नी पड़ेगी बड़ अट दे एंड आफ दे टे सबसे इंपोर्टन चीज़ ये है इकली जिन्दा है इसे के साथ ये मूवी एंड हो जाती है